हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो इफ्तार स्पेशल में आज मैं लेके आई हूँ फालूदा, जो कि मैं सेवइयों के साथ बनाई हूँ। सेवइयों वाला फालूदा है ये, बहुत टेस्टी और अच्छा रहता है। तो रोज़ा खोलने वक्त हम इसे खा सकते हैं। आप बना के इसे फ्रिज में रख दें, ठंडा ठंडा खाएं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत टेस्टी रहता है ये, बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसके लिए मैं जेली बनाई हूँ घर पे, बाज़ार से हम नहीं लाए हैं। जो भी सामान हम इसमें इस्तेमाल किए हैं वो घर पे हमें मिल जाता है, बस वही सबसे कोई अलग मैं इसमें चीज़ नहीं डाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं ली हूँ एक कढ़ाई और उसमें मैं डालूँगी एक गिलास पानी। तो सबसे पहले हम शरबत के लिए जेली बना के तैयार करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं दिखा रही हूँ, मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर। तो ये मैं डाल दूँगी। ये ठंडा पानी है, गर्म पानी नहीं है। तो बस उसी में मिक्स करेंगे हम, ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। और मैं तीन चम्मच डाली हूँ कॉर्नफ्लोर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे हम। उसके बाद गैस जला के और मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकाएंगे पाँच छः मिनट तक। और इसमें चीनी डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच। तो जिससे मैं डाली थी ना कॉर्नफ्लोर, वो चम्मच से देखे तो ये तीन चम्मच होगा चीनी। तो तीन चम्मच चीनी डालना है, तीन चम्मच डालना है हमें कॉर्नफ्लोर और सभी को मिक्स कर दिए। और यहाँ पे देखिए ये बनने लगा है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही बनाएंगे। तो ये लगभग अब तैयार ही हो गया है, आप देख सकते हैं पूरा ट्रांसपेरेंट हो ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो बस इसे अब निकाल लिए हैं और इसे अलग-अलग कटोरी में हम आ, करेंगे, क्योंकि हम इसमें अलग-अलग कलर हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इस वजह से अगर हमें सेम एक ही कलर में बनाना है तो हम कढ़ाई में ही कलर डाल कर उसको मिक्स करके जमा लेंगे। लेकिन हम इसे दो तीन फ्लेवर में बना रहे हैं, दो तीन कलर में बना रहे हैं, इस वजह से। तो यहाँ पे देखिए दो बॉल में मैं निकाली हूँ और एक कढ़ाई में है और इसमें मैं डाली हूँ ये रेड कलर और इसको डाल के मिक्स कर लेंगे। हल्का से डालना है, आधा चम्मच से ही कम कलर को, और इसे मिक्स कर लिए। और फिर दूसरा कटोरी में डाल रही हूँ ये ऑरेंज कलर पीला वाला, तो इसे भी डाल के मिक्स कर देंगे। तो आप अपना मनपसंद से कलर डाल सकते हैं, आपको जैसा कलर का जेली बनाना है वैसा। और हम कोई मार्केट से नहीं ला रहे हैं। और जब तक हम इसका तैयार करेंगे ना शरबत, फालूदा वाला शरबत, तब तक ये जेली सेट भी हो जाएगा। तो हम इस तरह करके मिक्स करेंगे सभी कलर को। और छोटा-छोटा सा आप प्रीच लें और उसमें हल्का ऑयल लगा के और इसको डाल के इसको फैला दें। और उसके बाद आप फ्रीज़र में इसे रख दें आधे घंटे के लिए, या फिर आप जब तक इधर तैयारी कर रहे हैं ना तब तक ये तुरंत ही सेट हो जाता है। इसे सेट होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है।
तो यहाँ पे देखिए सभी को इस तरह करके फैला देंगे और उसके बाद इसे फ्रीज़र में हम रख देंगे। उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए चम्मच से ही इसे फैला देते हैं और सभी में हल्का हल्का हम ऑयल लगा लेंगे फ्रिज में ताकि आसानी से ये निकल जाए। और बस अब ये रेड कलर था उसे डाल के इसे भी फैला लेते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और जब हम दिन भर रोज़ा रखे हुए रहते हैं ना और कोई चीज़ ठंडा ठंडा चीज़ आप खाएं रोज़ा खोलने वक्त तो बहुत अच्छा लगता है और ये शरबत तो और आपको अच्छा मज़ा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं सेवई ली हूँ एक कटोरी। तो ये मेरा घर का है, होममेड सेवई है, घर पे ही बनाई थी मैं, तो वही मैं ली हूँ। और इसे भून लेंगे दो तीन मिनट तक। तो आप चाहे तो इसे घी डाल के भी भून सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही डायरेक्ट ही भून रही हूँ, बिना तेल का बिना घी का। और बस इसे दो तीन मिनट तक भून लेंगे। और ये पहले से भी मैं भून के रखी थी, लेकिन फिर भी हल्का सा इसे भून ले रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हो गया है और इसे निकाल लेंगे एक बाउल में और थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो इसे निकाल लिए हैं, अब अगला प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं अमूल का दूध ली हूँ और ये फुल क्रीम दूध है। आपके पास जो दूध है आप उसी का इस्तेमाल करें, लेकिन मैं मेरे घर में जो दूध आता है वो ख़त्म हो चुका था, तो इस वजह से मैं दुकान से ही मंगाई थी। और यहाँ पे देखिए तीन चम्मच मैं निकाल ली हूँ दूध और इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करूँगी। तो दो चम्मच मैं डालूँगी इसमें और इसे मिक्स कर लेने ले रहे हैं। तो ये ठंडा दूध में ही हम इसे मिक्स करेंगे, गर्म में नहीं। और इसे मिक्स करके साइड कर देंगे। उधर देखते हैं कि दूध में मेरा उबाल आया है कि नहीं। दूध को मैं गैस पे रख दी हूँ गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा दूध उबल गया है और ये फुल क्रीम वाला दूध है, तो हम इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करने वाले हैं। और मैं आधा के जी से बना रही हूँ। आप अगर एक के जी से बना रहे हैं और अगर आपको कस्टर्ड पाउडर नहीं डालना है तो आप इसे उबाल के आधा कटोरी कर दें। मतलब एक के जी है तो आप उसे आधा के जी बना दें दूध को, तो आपको कस्टर्ड पाउडर डालने का ज़रूरी नहीं है। और जो चीनी था एक बॉल, तो उसे मैं डाल दी हूँ। एक कटोरी सेवई था, एक कटोरी चीनी है। तो मीठा आप अपने अनुसार से डालें और इसे डाल के दो मिनट तक पका लेंगे ताकि चीनी अच्छी तरह से पक जाए। तो ये पक चुका है। अब जो सेवइयाँ हैं उसे हम डाल देते हैं और इसे भी इसे पाँच मिनट तक पका लेते हैं अच्छी तरह से। और जब सेवइयाँ आप डालें ना तो ऑलरेडी ऐसे भी ये गाढ़ा होने लगता है।
पक के। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं चेक कर रही हूँ तो ये हो गया है। तो अब इसमें मैं कस्टर्ड पाउडर ऐड कर दूँगी, जो कि मैं घोल के रखी हूँ। तो आप जब भी डालें ना कस्टर्ड पाउडर को तो हल्का सा फिर से इसे चला लें, क्योंकि ये तले में जाके ना बैठ जाता है सभी, इसलिए। तो बस इसे हम चला लिए हैं और एक हाथ से हम डालते जाएंगे और एक हाथ से चलाते जाएंगे। और ये प्रोसेस हमें पूरा लो फ्लेम पे करना है ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। और बस इसे ऐड कर देने के बाद हम ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो मिनट पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो गया तुरंत ही। और जब हम इसे फ्रिज में रख देंगे ना ठंडा करके दस पंद्रह मिनट या आधे घंटे के लिए, तो ये और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो बस ये तैयार हो गया है और अब इसे हम फ्रिज में रख देते हैं आधे घंटे के लिए। और जब आप इस गर्मी में चिल्ड चिल्ड पिए ना ये शरबत फालूदा वाला, तो आपको इतना टेस्टी, इतना अच्छा लगेगा ना कि यकीन नहीं मानिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो बस अभी ठंडा करके इसको हम डाल देते हैं फ्रिज में। और उधर देखते हैं कि हमारा जेली कैसा है, सेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो इधर देखिए मैं इसे निकाल ली हूँ फ्रीज़र से और ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो अब इसे छोटे छोटे से टुकड़े में इसे काट लेंगे। तो देख सकते हैं सभी को चाकू से इस तरह करके काट के और सभी पीसेस अलग अलग कर लेंगे हम। और तब तक मेरा उधर फ्रिज में जो शरबत है वो ठंडा हो रहा है। तो देखें कितना आसानी से ये निकल भी किया और कितना अच्छा सेट हुआ है पूरा बाज़ार के जैसा। तो हमें बाज़ार से लाने का ज़रूरी नहीं है और तुरंत साथ ही साथ ही हम आप जेली भी बना के तैयार कर सकते हैं और जो शरबत है वो भी बना के तैयार कर सकते हैं। नहीं तो फिर अगर आप चाहें तो जेली को इस तरह बना के रख सकते हैं, जब भी आप शरबत वगैरह बना रहे हैं उसमें ऐड करें। और इसे मैं फ्रिज से निकाल ली हूँ तो देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा हो गया है। तो बस इसे अब हम गिलास में या फिर कटोरी में सर्व कर लेते हैं। तो थोड़ा सा डाल देंगे इसमें जेली तीनों कलर और ऊपर से डाल देंगे फालूदा। तो आप चाहें ना फालूदा में इसमें क्रीम भी आप डाल सकते हैं या फिर सब्जा को जो बीज आता है ना, सब्जा का बीज, तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। नहीं तो फिर बगैर वो दोनों का भी आप इसे बना सकते हैं। बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी लगता है ये। तो आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस रमज़ान और मुझे कमेंट कीजिएगा कि आप लोग को मेरा ये recipe कैसा लगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं गिलास में निकाल ली और ऊपर से हल्का सा एक एक पीस डाल देते हैं गार्निशिंग के लिए ताकि अच्छा लगे। और अगर आप चाहें तो इसमें आइस का क्यूब भी डाल सकते हैं। ठंडे ठंडे खाएं तो बहुत अच्छा लगता है। तो बस ये मेरा बन के तैयार हो गया है और देख सकते हैं कितना गाढ़ा और कितना क्रीमी है। आप चाहें तो इसमें ऊपर से क्रीम भी डाल सकते हैं, ऊपर से सब्जा का सीड भी डाल सकते हैं और आप इंजॉय कीजिए। तो अगर आप लोग को मेरा ये recipe अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा।
आप लोग का कमेंट पढ़ के। और ये था मेरा आज का अफ्तार के लिए। तो मैं अब इसे फ्रिज में रख दूँगी और जब अफ्तार।